नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे MA PSYCHOLOGY course के ऊपर। जनवरी 2022 के new admission के लिए MA PSYCHOLOGY course के ऊपर हम बात करेंगे। कोर्स क्या है, किस तरीके से फीस है, क्या स्ट्रक्चर है, कितने ईयर की पढ़ाई होती है, क्या क्या IGNOU में होता है, क्या बुक्स हैं, तो उनके ऊपर हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy लेकर आया एसएससी मेगा कॉम्बैट, जो होता है based on previous year questions. 60 question पूछे जाएंगे 60 मिनट में। होने वाला है 30 जनवरी 2022 को 12 बजे। कब? 30 जनवरी 2022 को 12 बजे। तो हमारे कोड PC2021 जो यहाँ लिखा भी हुआ है और जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, हमारे लिंक PC2021 का कोड का इस्तेमाल कीजिए और एसएससी मेगा कॉम्बैट में पार्टिसिपेट कीजिए। जो लकी पार्टिसिपेट होंगे, जो विनर होंगे, उनको सैमसंग मोबाइल, JBL headphone और अमेजॉन वाउचर्स मिलेंगे। 100% स्कॉलरशिप दी जाएगी अगर आपकी 1 से 3 तक रैंक आती है, 4 से 10 की रैंक पर 75% स्कॉलरशिप, 11 से 50 तक की रैंक पर 50% स्कॉलरशिप, 25% स्कॉलरशिप दी जाएगी 51 से लेकर 500 की रैंक आने पर, और 20% स्कॉलरशिप दी जाएगी 501 से लेकर 1000 रैंक आने तक। एसएससी मेगा कॉम्बैट हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में टेस्ट होगा। और साथ में आप एंड्रॉयड ऐप पर भी, Unacademy के एंड्रॉयड ऐप पर भी और Unacademy की वेबसाइट दोनों से एसएससी मेगा कॉम्बैट दे सकते हैं। तो हमारे कोड PC2021 का इस्तेमाल कीजिए और 30 जनवरी 2022 को 12 बजे होने वाले एसएससी कॉम्बैट को जरूर दीजिए, जिसमें 60 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 60 मिनट में। PC2021 code का आपको इस्तेमाल करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। 500 लकी पार्टिसिपेंट जो है उनको अमेजिंग रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। All set, let's crack it. तो वीडियो की सीधा शुरुआत करते हैं। इसके साथ मैं आपको ये चीज़ और बता दूं कि आप IGNOU का कॉमन प्रोस्पेक्टस भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको ये सारी जानकारी मिल जाएगी। चाहे आपका मास्टर ऑफ आर्ट्स हो, आपका पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री कोर्स हो, आपका ग्रेजुएशन की डिग्री का कोर्स हो, यानी कि बीए, बीकॉम, बीएससी हो, आपका डिप्लोमा हो या फिर आपका सर्टिफिकेट का कोई कोर्स हो, ये सारी जानकारी आपको कॉमन प्रोस्पेक्टस में मिल जाएगी। तो आप कॉमन प्रोस्पेक्टस भी डाउनलोड कर सकते हैं। कॉमन प्रोस्पेक्टस आपको मेरे Telegram channel chauhan videos YT, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर से मिल जाएगा। चाहे तो आप IGNOU की वेबसाइट से भी कॉमन प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं MAPC master of arts in psychology programme type की बात करें तो एक डिग्री कोर्स है ये, इसमें आपको डिग्री दी जाती है। Mode open distance learning programme है ये। IGNOU में जो कोर्सेज होते हैं वो ओपन डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम ही होता है, यानी कि एक रेगुलर यूनिवर्सिटी नहीं है IGNOU. इसमें क्या होता है कि आपको क्लासेस अटेंड करना कंपलसरी नहीं है, जैसे रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जहाँ पर 75% अटेंडेंस अगर आपने कंप्लीट नहीं की तो आपको एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाता, लेकिन IGNOU में ऐसा नहीं है। आप क्लासेस अटेंड नहीं भी करेंगे तब भी आप एग्ज़ाम में अपीयर हो सकते हैं, एग्ज़ाम में अटेंडेंस अपनी लगा सकते हैं।
लेकिन अगर आप जो क्लासेस हैं उनको अगर अटेंड करेंगे तो आपको एग्ज़ाम देने में आसानी होगी। क्लासेस की बात करें तो क्लासेस आपकी, आपका स्टडी सेंटर लेता है जो कि आपकी सैटरडे संडे भी हो सकती हैं और साथ ही साथ हो सकता है दस या पंद्रह दिन का एक रेगुलर आपकी क्लासेस लेकर आपका कोर्स कंप्लीट करवाया जाए। उसके अलावा जूम मीटिंग के ज़रिए या गूगल मीट के ज़रिए, इनके ज़रिए भी आप क्लासेस आपकी ली जाती है, कंडक्ट करवाई जाती हैं। सारा शेड्यूल जो होता है आपका वो आपके ईमेल आईडी पर या फिर आपके मोबाइल फ़ोन में एसएमएस के ज़रिए भेज दिया जाता है। तो जब आप अपना एडमिशन लेंगे तो उस समय अपना मोबाइल फ़ोन नंबर और अपना ईमेल आईडी बिल्कुल सही सही इसकी जानकारी दें, अपना एड्रेस की भी सही सही जानकारी दें, ताकि डिग्री या सर्टिफिकेट जो भी आपका आना हो वो भी आपका, या बुक आनी हो तो वो भी आपके सही पते पर आ पाए। तो ये जानकारी आप बिल्कुल सही रखें ताकि आपको क्लासेस के बारे में, शेड्यूल के बारे में या कोई भी नई अपडेट होती है तो उसके बारे में जो कि इग्नू आप तक पहुंचाना चाहता है उसकी जानकारी आप तक पहुँच जाए। आगे बात करें तो स्कूल ऑफ सोशल साइंस के अंदर आता ही है। ड्यूरेशन की बात करें तो दो साल का है, यानी कि बाकी जिस तरीके से एमए साइकोलॉजी के कोर्स होते हैं बाकी यूनिवर्सिटीज़ में, उसी तरह से ये भी दो साल का है, फर्स्ट ईयर और उसके बाद फिर फाइनल ईयर। ठीक, मैक्सिमम ड्यूरेशन की बात करें तो पाँच साल आपको मिलते हैं, उसके अंदर आपको इसको कंप्लीट करना होगा। मीडियम की बात करें तो इंग्लिश मीडियम है, यानी कि इंग्लिश मीडियम में ये कोर्स जो है वो होता है। स्पेशलाइजेशन की बात करें तो साइकोलॉजी के ऊपर ये कोर्स है और इसमें अगर हम आगे स्कोप की बात करें तो साइकोलॉजी में काफ़ी स्कोप है आपका, चाहे स्पोर्ट की फील्ड में एथलेटिक्स को आपको साइकोलॉजी की ट्रेनिंग देनी हो या फिर आपको एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में साइकोलॉजी की ट्रेनिंग देनी हो, रिहेबिलिटेशन सेंटर्स जो होते हैं, हॉस्पिटल्स होते हैं, इस तरीके की इंडस्ट्रीज हैं जो कि पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों में है। Sports, forensic, military, police, aviation, इन सभी में आपको साइकोलॉजी स्पेशलिस्ट की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि एमए साइकोलॉजी की ज़रूरत पड़ती है। तो ये इसके कोर्स काफ़ी अच्छा है ये, और आपके लिए स्कोप और अपॉर्चुनिटी जो है वो वो भी काफ़ी ज़्यादा है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो बैचलर डिग्री इसके लिए चाहिए, यानी कि बैचलर डिग्री आपके पास बीए, बीकॉम, बीएससी होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो अट्ठारह हज़ार रुपये फुल प्रोग्राम की फ़ीस है, यानी कि एक साल की फ़ीस जो आपकी पड़ेगी वो नौ हज़ार रुपये पर ईयर सालाना आपकी फ़ीस पड़ेगी, जिसमें दो सौ रुपये की रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी होगी और साथ में आप जब एग्ज़ाम फॉर्म भरेंगे तो उसमें पर subject two hundred rupees fees भी आपको अलग से पे करनी पड़ेगी। उसके बाद कोर्स डिटेल के बारे में बात करें तो कोर्स में आपका कुछ परमानेंट कोर्स होते हैं जो कि आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, कुछ ऑप्शनल होते हैं जिसमें आपको चॉइस दी जाती है कि आप या तो इस सब्जेक्ट को पढ़ लीजिए या इस सब्जेक्ट को पढ़ लीजिए। उसके साथ प्रैक्टिकल्स भी होते हैं जिनकी गाइडलाइंस आपको या जिनका शेड्यूल आपको आपका रीजनल सेंटर अपनी वेबसाइट पर प्रोवाइड करवाता है। रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर की बात करें तो कुछ खास होते हैं जो इस तरीके की साइकोलॉजी का पढ़ाते हैं आपको। तो एक बार आपको अपने रीजनल सेंटर को देखना है कि रीजनल सेंटर में आपके स्टडी सेंटर जो है वो कितनी दूरी पर है, कहाँ तक है और आप वहाँ तक पहुँच पाएंगे या फिर नहीं। वैसे नॉर्मली अगर आप दिल्ली में, एनसीआर में हैं या कोलकाता में हैं या फिर इस तरीके के मुंबई जैसे इलाकों में, तो आपको बड़ी आसानी से आपको ये जो कोर्सेज होते हैं वो आपको आसानी से आपका रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर आपके पास ही मिल जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर।